नमस्कार दोस्तों आप सभी का एकवार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल दिपेज गोर में आज हम आपके लिए फिर से एक नए घरती के साथ यहाँ पर आ चुके हैं दोस्तों भरती की जान करें देने से पहले आपको बता दो कि अभी तक आपने हमारे यूट्यूट चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें वेल आइकन को आल पर क्लिक करें ताकि आप सभी को वीडियो की नोटिपिकेशन जो भी सब्सक्राइब करेंगे आपको एवी पैसा देने के ज़रूरत नहीं है दोस्तों आज हम भरती लेकर आए रेलवे की तरफ से रेलवे की तरफ से आपको बिल्कूं 5000 प्लस भरतियों के बारे में आपको जान करें देने वाले हैं जोकि आप्रेंटिसीप पहंग आप्लाइन आपको करना है दोस्तों कोई आनलाइन आपको देने वाले हैं वीडियो को एंड तक देखेगा एंड नोटिफिकेशन कहां पर मिलेगा वह भी हम आपको जान कर यहां पर दे देंगे तो सबसे पहले आपको बता दो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और आपको जैसे कि पत कर देंगे यहां पर आपको फोलो का अपसन दिख जाएगा यहां पर आप ज़रूर फोलो कर दीजिए एंड के सरकारी नों के लिए रेलवे में अपरेंटिशिप के 5-6-6-6 पदो पर भरती निकली है आविदनास से सुरू है तो चलिए इसकी जानकर आपको पूर देते है अपरेंटिशिप क्या होता है कि हमें एक साल या छे महीने सीखने करी वो हमें 20 से देते हैं तो आविदन कब सुरू होंगे इसके 23-9 से इसके आविदन इस्टाट हो चुके हैं दोस्तों वो लाश्ट रेट की बात करें तो 22-10-2024 इसकी लाश्ट रेट है 100 रुपे जो सू जिनित की अगर कौन से पते के वाल एक पते वो कौन सा है अपरेंटिशिप का आयो सीमा की बात करें तो नियुनतम आयो सीमा 15 वर्स है और अधिकतम आयो सीमा 24 वर्स है और अगर आप दिव्यांगों को पांस साल की छूट दी जाएगी ठीक है अगर आप OBC से है तो आपको त Stir को बाद करें तो आपको बारवी की सेक्षणी को के अगरता मानने ता प्रात बॉर्ट से नियुंतम 50 अंकों के साथ 50 प्रतिसत के सांद 10 वी बार भी पास होने चाहिए अगर आप तकनीकी में योगिता रखते हैं या अगर तकनीकी ट्रेंड में जाना चाहते हैं तो आपको उस ट्रेड की प्रमांट पत्रानी बार में लगेगा डाकुमेंट के बाद करें तो आपको जो जो योगता है उसके document salary के बात करें तो भारत सरकार के नियम अनुस्वार जो apprenticeship में salary दी जाती है ठीक है नव से दस एर रुपय आपको salary अरिकताम मिलेगी selection process की बात करें तो selection case होगा तो merit based पर ठीक है सब आपको एक्जाम नहीं होगा, ना ही कोई paper एपर, ना ही कुछ होगा, ना कुछ होगा, ठीक है? आपका merit list बनेगी direct, इसकी merit की साहार कर बनेगी आपके percentage की अधार पर, ठीक है? और आधे दर किस प्रकार से करते हैं? सबसे पहले आपको official website पर चले जाना है, पर दिये गाए लिंक को लाग इन कर लेना है परसनल डिटेल डालना है आधार नम्म डाकुमेंट से भी जरूर है डाकुमेंट आपको अप्लोड करना है और जब फाइनल सम्मिट हो जा इसकी पेमेंट करते तो उसका प्रिंट आउट निकाल कर ज़रूर ले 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 अठीक है आपीसल वेपसाइट यहां पर आपको दी गई है यहां पर आप क्लिक कर सकते हैं नोर्टिफिकेशन की बात करें तो नोर्टिफिकेशन की यहां पर आपको लिंक दी गई है और हम नोर्टिफिकेशन ओपन करके बताते हैं यहां पर आपको क्लिक करें आपको क्लिक कर देन को मिल जागा पर हमने उसे हिंदी टांसलेट करकर आपको बहुत कुछ समझाने की कोसिस कि अगर आप नहीं समझ पा हैं तो जरूर से आप नोटिफिकेशन डाउनलूड कर सकते हैं और हमारे यूटिक चैनल का भी तक आपने सस्क्राइब नहीं किया दोस्तों तो चैनल को जल हिंजा है वारा दोने मादरम